अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज मैं आप लोगों को एक वाक़या सुनाने वाली हूँ, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और एक जादूगर। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश करती हूँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें। एक बार मक्का शहर में काफ़ी सूखा पड़ गया, कई सालों से बारिश नहीं हो रही थी, जानवर भी प्यास से मरते जा रहे थे, लोगों की हालत भी बहुत खराब होती जा रही थी, सब मौत की कगार पर थे। उन्हीं दिनों में हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दादी और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की बीवी हज़रत रुकैया ने ख्वाब देखा। कोई कह रहा है, ए मक्का वालों, तुम्हारे बीच एक नबी आने वाला है और नबी के ज़ाहिर होने का वक्त करीब आ चुका है। उस नबी की वजह से तुम्हें ज़िंदगी मिलेगी और तुम पर खूब बारिश होगी और फसलों और जानवरों में बरकत होगी। ऐ मक्का वालों, अगर तुम अपने इलाके में बारिश करवाना चाहते हो तो अपने में से किसी ऐसे शख्स की तलाश करो जिसका रंग गोरा हो, कद लंबा हो, उसकी पलकें घनी हो। वो इंसान अपने सारे लड़कों को लेकर निकले और तुम में से हर ख़ानदान का एक इंसान उस आदमी के साथ जाए। सब पाक साफ होकर अच्छे कपड़े पहने, खूब खुशबू लगाएं और सबसे पहले जाकर काबा के पास हजर अस्वद को चूमें और सामने वाला पहाड़ जबरे अबू कबीर पर चढ़ जाएं और उस पर बैठकर बारिश की दुआ करें और सारे लोग आमीन कहें तो बारिश हो जाएगी। सुबह उठकर हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की दादी रुकैया ने जब ये ख्वाब मक्का वालों को बताया तो सब हैरान रह गए और ये कहने लगे, ये ख्वाब कोई आम ख्वाब नहीं है, बल्कि अल्लाह की तरफ से हमें पैगाम भेजा गया है। हम किस तरह पहाड़ में चढ़कर दुआ मांगे और बारिश होगी, इसलिए चलो और उस आदमी को तलाश करो। मक्का वालों ने उस आदमी को तलाश करना शुरू कर दिया तो वो सारी खूबियाँ जो ख्वाब में बयान की गई थी हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब के अंदर निकल आईं। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से कहा, आप ही हमारे सरदार हो, आप ही के अंदर वो सारी खूबियाँ हमें नज़र आ रही हैं जो ख्वाब में बताई गई हैं, इसलिए आप चलकर हमारे लिए बारिश की दुआ करें। अब्दुल मुत्तलिब ने अपने सारे लड़कों को जमा किया और मक्का के हर घर से एक आदमी को लेकर काबा के पास आए और हजर अस्वद को चूमा और फिर जबरे अबू कबीर पर चढ़ गए और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने पहाड़ पर चढ़कर बारिश के लिए दुआ की और सभी लोगों ने आमीन कहा। अभी दुआ ख़त्म भी नहीं हुई थी और आसमान पर काले बादल छा गए और फिर देखते ही देखते बहुत तेज बारिश शुरू हो गई। जब हमारे हुजूर की उम्र सात साल की हुई तो एक दिन हमारे हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के आंखों में दर्द होने लगा और आप परेशान हो गए। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को लेकर एक जादूगर के पास गए और अब्दुल मुत्तलिब ने उस जादूगर का दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन उसने दरवाज़ा नहीं खोला। जब उस जादूगर ने बहुत देर तक दरवाज़ा ना खोला और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपने दादा के साथ बाहर खड़े थे तो अचानक उस जादूगर के घर में जमीन हिलने लगी, ज़लज़ला आ गया। वो बाहर निकला। जब उस जादूगर की नज़र हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर पड़ी तो वो हैरान रह गया और कहने लगा, ए अब्दुल मुत्तलिब, ये बच्चा तुम्हारा कौन है? तो अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, ये मेरा पोता है और अब्दुल्ला का बेटा है। फिर जादूगर ने कहा, ए अब्दुल मुत्तलिब, ये लड़का इस उम्मत का नबी है। अगर मैं अभी अभी अपने घर से ना निकलता तो घर की छत मुझ पर गिर जाती। ए अब्दुल मुत्तलिब, तुम इस लड़के की हिफाजत करना और यहूदियों से बचा कर रखना, वरना वो लोग इसे देख लेंगे तो कत्ल कर डालेंगे। और रही बात इस बच्चे के आंखों में दर्द होने की, तो इसका इलाज खुद ब खुद इस बच्चे के पास मौजूद है। ये सुनकर अब्दुल मुत्तलिब बहुत हैरान हुए और पूछने लगे, ऐसा कैसे? जादूगर ने कहा, जाओ घर जाओ और इस बच्चे के मुंह में उंगली रखकर उसका थूक उसकी आंख में लगा दो, फिर देखना इसकी आंखें खुद ब खुद ठीक हो जाएंगी। अब्दुल मुत्तलिब ने घर आकर यही किया और हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आंखें बिल्कुल ठीक हो गईं। अब्दुल मुत्तलिब अपने पोते हुजूर को बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करते थे। जब भी खाना खाने बैठते तो जब तक हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ना आ जाते तब तक घर में कोई भी खाना खाना शुरू ना करता। और अल्लाह के रसूल की ये बरकत होती, जब भी खाना कम होता तो हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उस खाने में शरीक होते तो वो कम खाना भी सबके लिए काफ़ी हो जाता और आखिर में खाना बच भी जाता। दादा अब्दुल मुत्तलिब के पास हमारे हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अभी दो साल भी नहीं गुजरे थे, अचानक अब्दुल मुत्तलिब के दर्द शुरू हो गई और उन्हें मौत के आसार नजर आने लगे। तो उन्होंने अपने बेटे अबू तालिब को बुलाया और कहा, ए अबू तालिब, अभी तक तो मैं अपने पोते मोहम्मद का हर तरह से ख्याल रखता आया हूँ और उसे किसी भी कमी का एहसास ना होने दिया।
अब ये बच्चा मैं तुम्हारे हवाले करता हूँ, इसलिए इसकी पूरी देखभाल करना और इस पर गुस्सा ना करना। इतना कहकर अब्दुल मुत्तलिब की वफ़ात हो गई और दादा की वफ़ात पर हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा रोए और परेशान हुए कि अब मेरा ख्याल कौन रखेगा, कि अब मेरा क्या होगा। लेकिन जिसकी हिफाजत खुद खुदा करे उसके मददगार ज़मीन और आसमान बन जाते हैं। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को मक्का ही में हजून नाम के एक जगह में दफन किया गया। जिस वक्त दादा अब्दुल मुत्तलिब का जनाजा उठा और लोग उन्हें कब्रिस्तान की तरफ ले जाने लगे तो हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जनाजे के पीछे पीछे रोते हुए चले जा रहे थे। नाज़रीन, अगला वीडियो।